नमस्कार दोस्तों, जेके सक्सेस पॉइंट के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NCL में जो हाल ही में नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जिसमें भर्ती है जो assistant foreman, technician mining Sardar, junior chemist, staff nurse, surveyor और HEMM OPERATOR आदि जो वैकेंसीज आई हैं उनके लिए नोटिफिकेशन जारी हुआ है। उन सभी की जो एग्ज़ाम की तैयारी है उसके लिए आज हम एक आज का वीडियो लेकर आए हैं। इन सभी के जो एग्ज़ाम होने वाली है उसमें जो पेपर होता है वो टू पार्ट्स में डिवाइड होता है, जिसमें सेक्शन ए में इनके जो ट्रेड होती है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और जो सेक्शन बी होता है वो जनरल पार्ट होता है, इसमें जनरल से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिसमें general knowledge, general awareness, mental ability और क्रिटिकल रीजनिंग आदि से संबंधित क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो उसका जो सेक्शन बी होता है उससे रिलेटेड हम थर्टी क्वेश्चंस का जो model paper है वो लेकर आए हैं। इस सेक्शन बी में थर्टी क्वेश्चंस ही पूछे जाते हैं। उन थर्टी क्वेश्चंस का आज हम एक्यूरेट जैसा एग्जाम में आता है बिल्कुल वैसा ही एक model paper लेकर आए हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि आप वीडियो को पूरा देखें। अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रहे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का हमारा इसमें पहला प्रश्न है, झारखंड के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? तो झारखंड के जो वर्तमान में चीफ मिनिस्टर हैं वो कौन है, ये हमें बताना है। तो झारखंड के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं वो कौन है, आप साथ में हमें आंसर है वो कमेंट करके बताते रहें। तो झारखंड के जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं वो कौन है, तो वो हो जाएगा हेमंत सोरेन। हेमंत सोरेन है वो झारखंड के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं। और झारखंड के जो वर्तमान राज्यपाल हैं वो कौन है, तो झारखंड के राज्यपाल हैं वो है द्रौपदी मुर्मू। और झारखंड की राजधानी है वो कहाँ है, वो है रांची, ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वंदे भारत मिशन हाल ही में चर्चा में रहा, यह क्या है? तो वंदे भारत मिशन जो हाल ही में चर्चा में रहा था यह क्या है, तो ये क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा विदेशों में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए चलाया गया मिशन। तो जो कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस विश्व में फैला हुआ है उसमें जो विदेशों में भारतीय जो फंसे हुए हैं उनको घर वापसी के लिए यह मिशन चलाया गया था, वंदे भारत मिशन। इसमें जो विदेशों में फंसे हैं उन भारतीयों को वापस घर लाया जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसमें, देश का दूसरा स्पेस पोर्ट कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो देश का दूसरा स्पेस पोर्ट है वो कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो देश का दूसरा स्पेस पोर्ट है वो बनाया जा रहा है तमिलनाडु के तूतीकोरिन में। तमिलनाडु के तूतीकोरिन में देश का दूसरा जो स्पेस पोर्ट है वो बनाया जा रहा है। ये यहाँ से छोटे सैटेलाइटों को लॉन्च करने का कार्य किया जाएगा। और देश का जो पहला स्पेस पोर्ट है वो कहाँ पर है, वो है श्रीहरिकोटा, आंध्र प्रदेश में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रतिवर्ष 12 जनवरी को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष 12 जनवरी है वो किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष 12 जनवरी है वो राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। प्रतिवर्ष 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद की जो जयंती होती है उस दिन को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। और हाल ही में जो 12 जनवरी आई है तब इसको स्वामी विवेकानंद की कौन सी जयंती बनाई गई थी? तो ये बनाई गई थी एक सौ सत्तावनवीं जयंती बनाई गई थी, ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रूस के नए प्रधानमंत्री कौन है? तो रूस के जो नए प्रधानमंत्री है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ रशिया, वो कौन है? तो रूस के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा मिखाइल मिशुस्टिन। मिखाइल मिशुस्टिन है वो रूस के नए प्रधानमंत्री बने हैं। और रूस के जो राष्ट्रपति हैं वो कौन है? तो रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन। तो ऑप्शन नंबर ए है वो इसका राष्ट्रपति है और ऑप्शन नंबर सी है वो इस आंसर का, इस क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रूस के नए प्रधानमंत्री कौन है? मिखाइल मिशुस्टिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अजय वॉरियर 2020 सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच हुआ था? तो अजय वॉरियर 2020 संयुक्त सैन्य अभ्यास है वो भारत और कौन से देश के बीच हुआ था? तो ये हुआ था भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच। भारत और यूके के बीच में ये संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ था और यूनाइटेड किंगडम में ही ये संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ था। और इसका जो अभी हाल ही में कौन सा संस्करण हुआ था, वो हुआ था इसका पांचवा संस्करण हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बीएसएफ सीमा सुरक्षा बल के महानिदेशक के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स इसके जो महानिदेशक हैं वो हाल ही में बनाए गए हैं, वो किसे बनाया गया है ये हमें बताना है। तो बीएसएफ के जो नए महानिदेशक बने हैं वो बने हैं सुरजीत सिंह देसवाल। सुरजीत सिंह देसवाल है वो बीएसएफ के नए महानिदेशक बने हैं। इनसे पहले कौन थे? इनसे पहले थे वी के जोहरी। और जो बीएसएफ है उसकी स्थापना कब हुई थी? वो हुई थी 1 दिसंबर 1965 को। और बीएसएफ का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? वो है न्यू दिल्ली पे। और बीएसएफ का जो मोटो या फिर ध्येय वाक्य है वो कौन क्या है? वो है duty unto death. Next question है हमारा, किसने जी ट्वेंटी के पंद्रहवें शिखर सम्मेलन की मेजबानी की? तो किसने जी ट्वेंटी के पंद्रहवें शिखर सम्मेलन हुआ था उसकी मेजबानी की थी? तो उस वो की थी सऊदी अरब ने। सऊदी अरब ने जो जी ट्वेंटी का जो पंद्रहवां शिखर सम्मेलन हुआ उसकी मेजबानी की थी। और इससे पहले जो 2019 में जी ट्वेंटी का जो शिखर सम्मेलन हुआ था, चौदहवां शिखर सम्मेलन, उसकी मेजबानी किसने की थी? वो की थी जापान। जापान के ओसाका शहर में इसकी सम्मेलन हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के सबसे बड़े स्टेडियम का निर्माण कहाँ किया गया है? तो विश्व के सबसे बड़े स्टेडियम का निर्माण है वो कहाँ किया गया है? तो वो किया गया था भारत के गुजरात में। गुजरात में विश्व के सबसे बड़े स्टेडियम का निर्माण किया गया है और इसका जो उद्घाटन है वो किसने किया था? वो किया था अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने। इससे पहले जो विश्व में सबसे बड़ा स्टेडियम था वो कहाँ पर था? वो था मेलबर्न जो स्टेडियम है वो विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूरी दुनिया में फैल रहा कोरोना वायरस एक किस प्रकार का वायरस है? तो पूरी दुनिया में जो कोविड नाइन्टीन या फिर कोरोना वायरस जो फैल रहा है ये एक किस प्रकार का वायरस है? तो ये एक आरएनए वायरस है जो पूरी दुनिया में फैल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसमें, किस देश ने बंगाल की खाड़ी में उत्पन्न हुए चक्रवाती तूफान को अम्फान नाम दिया? तो बंगाल की खाड़ी में जो एक चक्रवाती तूफान उत्पन्न हुआ था जिसको अम्फान नाम दिया गया था, तो अम्फान नाम है वो कौन से देश ने दिया था? तो वो दिया था थाईलैंड देश ने। थाईलैंड है उसी ने इस चक्रवाती तूफान को अम्फान नाम दिया था। तो थाईलैंड है वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसे हाल ही में मुख्य सूचना आयुक्त सीआईसी नियुक्त किया गया है? तो चीफ कमिश इंफॉर्मेशन कमिश्नर है मुख्य सूचना आयुक्त, वो हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? तो वो नियुक्त किया गया है विमल जुल्का को। विमल जुल्का है वो देश के अगले चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कल्हण द्वारा रचित राजतरंगिणी में किसका इतिहास वर्णित है? तो कल्हण द्वारा रचित है राजतरंगिणी, उसमें किसका इतिहास वर्णित है? तो इसमें किसका इतिहास वर्णित है? वो हो जाएगा कश्मीर राज्य का। कश्मीर राज्य के ऊपर ही, कश्मीर के इतिहास के ऊपर ये राजतरंगिणी है ये लिखी गई है और ये संस्कृत भाषा का एक ग्रंथ है। राजतरंगिणी है, इसका अर्थ क्या हो जाएगा? राजतरंगिणी का अर्थ हो जाएगा राजाओं की नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसमें, राजा राम मोहन राय द्वारा स्थापित प्रथम संस्था थी। तो राजा राम मोहन राय द्वारा स्थापित प्रथम संस्था थी वो कौन सी थी? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आत्मीय सभा। तो राजा राम मोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना है वो कब की थी? वो की थी 1815 ईस्वी में। सबसे पहले इन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना की थी और उसके बाद 1828 में, कब? 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का राजकीय वृक्ष है। तो मध्य प्रदेश का जो राजकीय वृक्ष है वो क्या है? तो मध्य प्रदेश का राजकीय वृक्ष है वो है बरगद का पेड़। तो ऑप्शन नंबर बी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिकेट माई स्टाइल पुस्तक किसने लिखी? तो क्रिकेट माई स्टाइल बुक है ये किसने लिखी थी? तो ये लिखी है कपिल देव ने। तो कपिल देव है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किसने संस्कृत नाटक मुद्रा राक्षस लिखा था? तो किसने जो संस्कृत नाटक है एक मुद्रा राक्षस, इसका जो लिखा है वो किसने लिखा है? तो मुद्रा राक्षस है ये लिखा था विशाख दत्त ने। विशाख दत्त है वो मुद्रा राक्षस के लेखक हैं, तो विशाख दत्त ही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन लोकसभा की पहली महिला स्पीकर बनी थी? तो कौन लोकसभा की पहली महिला स्पीकर बनी थी? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मीरा कुमार। मीरा कुमार है वो 3 जून 2009 को, कब? 3 जून 2009 को देश की जो पहली महिला लोकसभा स्पीकर बनी थी और ये निर्विरोध ही चुनी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को के नाम से जाना जाता है। तो पुरानी जलोढ़ मिट्टी आती है उसको किस नाम से जाना जाता है? तो पुरानी जलोढ़ मिट्टी होती है उसको बांगर या फिर बांगड़ के नाम से जाना जाता है। और जो नई जलोढ़ मिट्टी आती है उसको किस नाम से जाना जाता है? उसको खादर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी अक्रिय गैस वायुमंडल में नहीं पाई जाती है? तो कौन सी अक्रिय गैस है जो वायुमंडल में नहीं पाई जाती है? तो वो हो जाएगा रेडॉन गैस। रेडॉन गैस होती है ये वायुमंडल में नहीं पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गोल्डन फाइबर के रूप में किसे जाना जाता है? तो गोल्डन फाइबर है उसके रूप में किसे जाना जाता है, उसके नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो जूट है वो गोल्डन फाइबर के नाम से ही प्रसिद्ध है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसमें, एक सेलफोन चौबीस सौ रुपये में बेचकर एक दुकानदार ने पच्चीस प्रतिशत लाभ कमाया। यदि उसने उसे दो हज़ार चालीस रुपये में बेचा होता तो लाभ प्रतिशत कितना होता? तो इसमें बताया गया है कि चौबीस सौ रुपये में बेचने पर एक सेलफोन है तो चौबीस सौ रुपये में बेचा जाता है तो दुकानदार को पच्चीस प्रतिशत का क्या होता है, लाभ होता है। तो इसका जो विक्रय मूल्य है, सेलिंग प्राइस है, एस पी है, वो कितना है, वो है चौबीस सौ रुपये। सेलिंग प्राइस है वो चौबीस सौ रुपये दिए गए हैं। तो हमें इसका जो कॉस्ट प्राइस है, क्रय मूल्य है, वो ज्ञात करना है। तो वो कैसे ज्ञात करेंगे, चौबीस सौ बटे लाभ कितना होता है, लाभ है पच्चीस प्रतिशत, तो सौ बटे एक सौ पच्चीस और गुणा में हंड्रेड से गुणा करते हैं इसको। तब इसको हम सोल्व करते हैं तो पच्चीस चौके सौ और पच्चीस पंजी एक सौ पच्चीस और पाँच को चौबीस सौ से जब डिवाइड करते हैं तो इसका मान क्या आ जाएगा, इसका मान हो जाएगा चार सौ अस्सी। चार सौ अस्सी बार ये कट जाएगा और चार सौ अस्सी को चार से गुणा करते हैं तो इसका मान हो जाएगा उन्नीस सौ बीस। तो उन्नीस सौ बीस है वो क्या हो जाएगा, उन्नीस सौ बीस है वो इसका क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य। तो उन्नीस सौ बीस है वो तो इसका क्या हो जाएगा, सीपी, कॉस्ट प्राइस है वो कितना हो जाएगा, उन्नीस सौ बीस रुपये। और आगे कहा गया है कि अगर दो हज़ार चालीस रुपये में बेचा होता तो लाभ प्रतिशत, तो दो हज़ार रुपये में से इसको घटा देते हैं, दो हज़ार चालीस में से इसको घटाते हैं तो लाभ कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा एक सौ बीस रुपये। एक सौ बीस रुपये का लाभ है वो कितने पे है, वो हुआ है उन्नीस सौ बीस रुपये पर, तो उन्नीस सौ बीस रुपये और गुणा में परसेंट निकालने के लिए सौ से गुणा कर देते हैं। जब इसको सोल्व करते हैं तो इसका मान कितना आ जाएगा, इसका मान आ जाएगा six point two five percent. तो six point two five percent है वो कुल लाभ हो जाएगा जब वस्तु दो हज़ार चालीस रुपये में बेची जाती है। तो, तो ऑप्शन नंबर बी है सिक्स पॉइंट टू फाइव, वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पाँच साल पहले विनय की उम्र विकास की उम्र की एक बटा तीन थी, विनय अभी सत्रह साल का है तो विकास की उम्र क्या होगी। तो क्वेश्चन में कहा गया है कि पाँच साल पहले विनय की उम्र है वो विकास की उम्र की क्या थी, एक बटा तीन थी। तो सबसे पहले हम विकास की उम्र है उसको एक्स मान लेते हैं। तो विकास की उम्र है वो क्या है मान लेते हैं, एक्स है। तो इसमें कहा गया है कि विकास पाँच साल पहले, तो पाँच साल पहले विकास की उम्र क्या होगी, एक्स माइनस फाइव। पाँच साल पहले विनय की उम्र विकास की उम्र की एक बटा तीन थी, तो विकास की उम्र है एक्स माइनस फाइव, इसकी एक बटा तीन थी, तो गुणा एक बटा तीन बराबर किसके थी, विनय की उम्र के। विनय की उम्र पाँच साल पहले, पाँच साल पहले कितनी थी, तो सत्रह माइनस फाइव है वो पाँच साल पहले विनय की उम्र हो जाएगी। जब इसको सोल्व करते हैं तो इसका मान आ जाएगा x minus five equal to सत्रह में से पाँच गए तो बारह, और बारह को तीन से जब मल्टीप्लाई करते हैं तो बारह ये छत्तीस, तो एक्स का मान क्या हो जाएगा, एक्स का मान हो जाएगा इकतालीस वर्ष। तो इकतालीस वर्ष है वो किसकी उम्र हो जाएगी, वो विकास की आयु है वो हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर ए है इकतालीस वर्ष, वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दो वर्षों के बाद तीन हजार की राशि कितनी होगी यदि ब्याज में लगभग बारह प्रतिशत प्रतिवर्ष वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि ब्याज संयोजित किया जाता है। तो कोई धनराशि है, कितना रुपए है, तीन हजार रुपये, तो उस पर ब्याज है वो कितना है, इसकी दर है वो कितनी परसेंट है, वो है लगभग बारह प्रतिशत। और जो टाइम दिया गया है वो कितना दिया गया है, वो दिया गया है टू वर्ष। तो इसका हमने चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है, तो तीन हज़ार का चक्रवृद्धि ब्याज निकालेंगे तो बारह प्रतिशत है तो बारह इंटू में हंड्रेड, तो इसको परसेंटेज निकालते तो प्रथम वर्ष का तीन सौ साठ और सेकंड वर्ष का तीन सौ साठ रुपये ब्याज निकलेगा। और जो तीन सौ साठ रुपये है जब इसका भी ब्याज निकलेगा तो इसका ब्याज कितना निकलेगा, इसका ब्याज निकलेगा बारह प्रतिशत के हिसाब से निकलेगा लगभग तियालीस रुपये। जब इन सभी को जोड़ते हैं तो इसका मान क्या हो जाएगा, इसका मान आ जाएगा सात सौ तिरसठ। तो सात सौ तिरसठ का कुल ब्याज हो जाएगा और तीन हज़ार रुपये में जब इसको जोड़ते हैं तो ये हो जाएगा सैंतीस सौ तिरसठ रुपये। तीन हज़ार सात सौ तिरसठ रुपये है वो कुल दो वर्षों के बाद उसको देने होंगे। तो ऑप्शन नंबर बी तीन हज़ार सात सौ तिरसठ वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक रेलगाड़ी 108 मीटर लंबे एक स्टेशन को 12 सेकंड में एवं एक दूसरे एक मीटर लंबे स्टेशन को 16 सेकंड में पार करती है, तो रेलगाड़ी की लंबाई क्या होगी? तो इसमें कहा गया है कि 108 मीटर लंबे स्टेशन को, तो सबसे पहले हम रेलगाड़ी की लंबाई है उसको क्या मान लेते हैं, एक्स का मान लेते हैं। तो एक्स प्लस सबसे पहले 108 मीटर लंबे पुल को पार करती है, स्टेशन को पार करती है, कितनी सेकंड में पार करती है, 12 सेकंड में पार करती है। और ये किसके बराबर होगा, ये दूसरे स्टेशन की जो लंबाई है उसके बराबर होगा। तो एक मीटर है दूसरा स्टेशन बटे सोलह, ये दोनों मान है वो क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगी, चाल है वो बराबर हो जाएगी। तो अब इसको सोल्व करते हैं, चार तीन बारह और चार चौके सोलह। जब इसको जब वज्र गुणन करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, तो इसका मान क्या हो जाएगा, इसका मान हो जाएगा फोर एक्स प्लस चार सौ बत्तीस is equal to ये हो जाएगा थ्री एक्स प्लस चौंसठ को इससे करते हैं तो हो जाएगा चार सौ बानवे। और जब इसको सोल्व करते हैं तो एक्स इधर आ जाएगा, तो एक्स का मान कितना आ जाएगा, एक्स का मान आ जाएगा सिक्सटी मीटर। तो साठ मीटर है वो अक्ष या रेलगाड़ी की लंबाई आ जाएगी। तो रेलगाड़ी की लंबाई वो कितनी है, साठ मीटर। ऑप्शन नंबर बी है साठ मीटर, वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दो संख्याओं का अनुपात पाँच अनुपात आठ है, यदि प्रत्येक संख्या में से चार घटाया जाता है तो उनके बीच का अनुपात सात अनुपात बारह हो जाता है, तो मूल संख्याएं क्या हैं? तो दो संख्याएं हैं, उनका अनुपात कितना दिया गया है, वो दिया गया है पाँच अनुपात आठ, ये उनके बीच का रेशियो दिया गया है और कहा गया है कि प्रत्येक में से चार घटाया जाता है। तो सबसे पहले हम संख्या मान लेते हैं, तो पहली संख्या क्या हो जाएगी, फाइव एक्स मान लेते हैं, और दूसरी संख्या एट एक्स है वो मान लेते हैं। तो पहली संख्या में से चार घटाया जाता है फाइव एक्स माइनस फोर, और दूसरी संख्या में भी चार घटाया जाता है, तो उनके बीच का जो अनुपात है वो कितना आ जाएगा, सात अनुपात बारह। तो फाइव एक्स माइनस चार upon eight x minus four ये बराबर हो जाएगा सात बटे बारह के बराबर हो जाएगा, अनुपात है ये बराबर हो जाएगा। जब इसको हम सोल्व करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करके इसको सोल्व करते हैं, तो इसका मान क्या आ जाएगा, इसका मान आ जाएगा sixty x minus forty eight equal to हो जाएगा fifty six x minus twenty eight. और एक्स को इसमें सोल्व करते हैं तो एक्स का मान क्या आ जाएगा, एक्स का मान आ जाएगा इसमें फाइव है वो एक्स का मान आ जाएगा। तो एक्स का मान फाइव है तो पहले में इसका मान रखते हैं, पहली संख्या फाइव एक्स मानते हैं तो एक्स का मान फाइव है तो फाइव इंटू फाइव क्या हो जाएगा? ट्वेंटी फाइव। और दूसरी संख्या क्या हो जाएगी? एट एक्स बराबर हो जाएगा एट इंटू फाइव फोर्टी। तो पच्चीस और चालीस है वो वो संख्या हो जाएगी, मूल संख्याएं हो जाएंगी। तो ऑप्शन नंबर डी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसमें, दिए गए अनुक्रम में लुप्त पद ज्ञात करें। तो find the missing number terms in the given sequence. ये जो श्रेणी दी गई उसमें हमें जो मिसिंग नंबर है ये ज्ञात करना है। तो सीरीज को देखते हैं, इसमें क्या सीरीज है, three five six eleven nine seventeen और ट्वेल्व ये दी गई है। तो इसको कैसे हल करें, तो इसकी में देखते हैं हम कि थ्री के बाद में फाइव आ रहा है और उसके बाद में सिक्स आ रहा है, तो थ्री से सिक्स आ रहा है तो कितने ऐड हुए हैं इसमें, थ्री ऐड हुए हैं। सिक्स में जब हम थ्री ऐड करते हैं तो six plus three nine, nine में थ्री ऐड करते हैं तो ट्वेल्व आता है, और ट्वेल्व में भी थ्री ऐड होंगे तो कितने हो जाएंगे, फिफ्टीन हो जाएगा। जो फिफ्टीन आएगा वो इसका राइट आंसर नहीं होगा। नेक्स्ट देखते हैं इसमें फाइव के बाद में कितने ऐड हो रहे हैं, फाइव के बाद में इसमें सिक्स ऐड हो रहे हैं तो इलेवन आ रहा है, और इलेवन में जब सिक्स ऐड करते हैं तो सेवनटीन हो जाएगा, और सेवनटीन में सिक्स ऐड करते हैं तो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री। तो ये जो क्वेश्चन मार्क दिया गया इसकी जगह क्या आ जाएगा, ट्वेंटी थ्री। तो ट्वेंटी थ्री है, ऑप्शन नंबर डी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक खेल प्रतियोगिता में एक खिलाड़ी का स्थान ऊपर से आठवां तथा नीचे से चौरासीवां था, कुल प्रतियोगियों की संख्या होगी। तो कोई खेल प्रतियोगिता हो रही थी तो उसमें कोई खिलाड़ी का स्थान ऊपर से कौन सा था, ऊपर से तो था आठवां और नीचे से कौन सा था, चौरासीवां स्थान था। तो इसमें कुल प्रतियोगियों की संख्या पूछी है। तो ऐसा जब क्वेश्चन आ जाए जिसमें कोई खिलाड़ी या कोई विद्यार्थी का क्रमांक ऊपर और नीचे से दिया हुआ होता है तो इन दोनों को क्या कर लेते हैं, ऐड कर लेते हैं और एक घटा देते हैं। तो दोनों को ऐड करते हैं तो चौरासी और एट क्या हो जाएगा, बानवे हो जाएगा, और इसमें से एक घटा देंगे तो इक्यानवे है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी संख्या का एक बटा दो उस संख्या के एक बटा तीन से सत्रह अधिक है तो वह संख्या क्या है। तो कोई संख्या है उसका एक बटा दो उस संख्या के एक बटा तीन से सत्रह अधिक है, तो मान लेते हैं वह संख्या क्या है, एक्स है। तो एक्स का एक बटा दो है वो उस संख्या के एक बटा तीन से सत्रह अधिक है, तो एक्स का एक बटा तीन, तो इसमें जो अंतर है वो कितना दिया गया है, वो सत्रह दिया गया है। तभी इसको हम सोल्व करते हैं, तो इसका सोल्व करते हैं तो इसका मान क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा three x minus two x, LCM हो जाएगा इसका सिक्स एलसीएम हो जाएगा इजकल टू सेवनटीन। जिसको सोल्व करते हैं तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, एक्स बराबर हो जाएगा सत्रह छिकी एक सौ दो।
तो 102 है वो एक्स का मान आ जाएगा। तो वो संख्या क्या है, 102 है वो संख्या हो जाएगी। ऑप्शन नंबर सी है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजी शब्द डिलीजेंट का विलोम शब्द है। तो ऑपोजिट बताना है हमें, वर्ड कौन सा है, डिलीजेंट। तो डिलीजेंट होता है उसका अर्थ होता है कि अर्थ क्या होता है, डिलीजेंट का अर्थ होता है परिश्रमी, मेहनती या उद्यमी, ये इसका अर्थ होता है। तो इसका विलोम क्या होगा, इसका विलोम होगा आलसी या फिर लेजी। तो लेजी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो डियर फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का थर्टी क्वेश्चंस का model paper. आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, फ्रेंड्स में शेयर जरूर करें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।